आज हम बनाने वाले हैं गुज का ड्रॉइंग, बतक का ड्रॉइंग, तो सबसे पहले हम उसकी नेक ड्रॉआ करती हैं, नेक बड़ी लंबी सी होती है और पतली होती है, यहाँ पर हम उसकी आग बनाने वाले हैं और यहाँ पर हम उसकी बिल ड्रॉआ करेंगे, ब्राउन बिल होती तो नेक बड़ी लंभी सी होंगी यहां पर हम बॉडी बनाते हैं यहां से पॉंट होते भे जाइन करने हैं और यहां पर हम उसका टैल का पाट बनाने वाले है तो यह सटिप से कर प तुछ आपर जोइन करना है पीछह में छोटे कोन के जैसे उसके feather ड्रॉआ करना है और यह जो होती है white strip neck के उपर वो ड्रॉआ करते हैं यहाँ पर हम उसके fit ड्रॉआ करते हैं और इसमें हम हमारा imagination भी add कर सकते हैं इस drawing के अंदर दो बदक ड्रॉआ करने वाले हैं और यहाँ पर उसके body के उपर जो light brown shade के होते है feather light light draw करना है और water color से करने वाले हैं इसलिए हमें drawing हमेशे light draw करना है दो same exit draw करने के बाद हम background में grass वगेरा draw कर सकते हैं erase कर लेना है और erase हो जाने के बाद हम इसको light wash कर लेते हैं क्योंकि हमें water color background में mix होना चाहिए इसलिए तो पूरा wash हो जाने के बाद उसे soup ने देना है और soup ने देने के बाद हम पहले water color background में fill कर लेते हैं तो पानी बताने वाले हैं तो इसलिए हमने यहाँ पे कोबार्ड ब्लू और पर्शिन ब्लू का यूज किया हैं यह हो जाने के बाद उसके जो body के ऊपर एकदम light brown shade बहुत ज्यादा पानी वाला shade यूज करना है और उसको पहले भर देते हैं body के ऊपर अच्छे से उसे हम सूपने देंगे सूपने के बाद उसके उपर थोड़ा dark brown shade से करेंगे अब यह गीला है यहाँ पर हम पहले भर देते तब तक हम उसके पैरों के ऊपर dark shade से outline के देते हैं यहाँ पर हमने dark brown shade का यूज किया है उसके पैरों के ऊपर तो outline करके हम उसको पहले भर देते हैं सूपने देते हैं फिर बात में हम दुबारा उसके color करेंगी तो इस type से हम यहाँ पर detailing कर लेते हैं जो नेक है उसके अंदर dark brown shade का use करेंगी तो यहाँ पर हम अच्छे से पूरा भर देते हैं और यहाँ पर एक उसकी white color के stiff होती तो वहाँ पर हम color नहीं करेंगी आग के आजू बाजू में coloring कर लेते हैं और उसे सूपने देते तो दोनों जो गुजे उसमें same azitis color रहेंगा same texture है तो दोनों को same azitis ही बनाना है दोनों पीछे side देख रहें ऐसा दिखाया है और अब उपर का dry होरा तब तक हम नीचे coloring कर लेते हैं नीचे का सूप गया है तो light brown, dark brown यहाँ पे भी और उसके neck में भी और उसके जो body रहेगा उसमें हम yellow marker shade और dark brown, light brown का use करके उसके wings draw करेंगे, light light तो यहाँ पे हम सबसे पहले light shade में उसके wings के ऊपर का जो textures होता है वो भर देते हैं तो पहले छोटे हैं, फिर उससे थोड़े बड़े, फिर उससे बड़े ऐसे zigzag, zigzag type से हमें बना है इस टैप से हम पूरा अच्छे से पहले light किया, फिर थोड़ा सा dark shade brown का, फिर थोड़ा सबसे ज्यादा dark brown shade का अब इसे भी हम सूपने देंगे, फिर दुबारा इसके अंदर थोड़ा सा dark brown shade यूज़ करने वाले detailing करने के लिए कभी भी हमें water color करना है, तो पहले light shade करेंगे, फिर middle, फिर dark, ऐसे step by step अब यहाँ पे जो नीचे की body के ऊपर ऐसे छोटे छोटे curve है, तो dark to light shade है यहाँ पे, उसके ऊपर इदर light light होते जा रहे तो इस type से नीचे भी करना है, same as it is, दूसरे वाले गुज़ में भी करना है, जो दूसरा बदक है उसमें भी करना है, और यहाँ पे थोड़ा सा white जो part होता है, उसमें हलका सा blue shade का यूज़ किया है, अब जो neck के ऊपर dry हो गया था, उसमें और थोड़ा सा brown का shade, dark, यूज़ करके थोड़ा effect दे देते, यहाँ पे wings draw कर लेते, dark brown shade से, direct brush से, इस टेप से हम यहाँ पे same as it is, dark brown shade कर लेते, पहले light shade किया था, सूप ने दिया, फिर उसके उपर dark shade, यह जो उसकी बील होती है, उसमें भी हम dark brown shade का use करेंगे, तो हमें यह जो गुज़ बना रहे है, इसमें light brown, dark brown, yellow marker shade का use ज्यादा करना है, यहाँ पे हम एक पत्तर draw कर लेते हैं, और यह जब तक सूप रहे है, तब तक हम उपर की जो grass बनाई है, उसमें color करते हैं, तो यहाँ पे sap green का use किया है, इसे भी हम सूपने देंगे, इसके उपर भी हम दूसरे shade का use करेंगे, तो ऐसे 1, 2, 3 shade का use करके हमें coloring करना है, नीचे का जो part है, यहाँ पर हमने green के, otherwise यहाँ पे हम light brown, yellow marker shade का use करके थोड़ा dry effect भी बता सकते हैं, multi colors का भी, तो यहाँ पे हमने yellow, light green, chrome yellow shade का use किया है, sap green का use किया है, नीचे का green करने के लिए, और उसे dry होन देते हैं, यहाँ पे हम कुछ grass draw कर लेत लाइट shade में, सूपने देंगे, फिर दूबारा उस पे dark shade करेंगे, इस टाइप से हम सूपने देना है, थोड़ा रूपना है, अब नीचे का गिला है, तब तक हम पानी का जो part है, उसके अंदर, जो cobald blue है, उससे थोड़ा medium shade का use करके, पानी का effect दे देते हैं, पहले light किया तक अब थोड़ा सा middle shade में, और उससे अच्छे से mix कर देते हैं, और बीच बीच में कहीं पे grass, stone वगेरा हम द्रॉआ कर सकते हैं, तो इस टाइप से हम एक सुन्दर सा goose का watercolor में drawing बना सकते हैं, आपको drawing कैसा लगा है, आप comment box में, comment करके बता सकते हैं, और आप च चैनल को सबस्क्राइब करें, शेयर करें, तैंक यू